मननी सदसिकन, मेरी सरकार ग्रामीर अर्थ वेवस्ता और देश के किसानों को सशक्त बनाने के लिए निरंतर काम कर रही है 22 महामारी के बाबजूद साल 2021 में हमारे किसानों ने 30 करोड टन से अधिक खाद्यान और 33 करोड टन से अधिक बागवानी उत्पादों की पैदावार की सरकार ने रिकार्ड उत्पादन को ध्यान में रखते हुए रिकार्ड सरकारी खरीद की है रवी की फसल के दोरान 433 लाख मेट्रिक टन गिहों की खरीद की गई जिससे लगवग 50 लाग किसानों को सीधा फाइदा पहुचा है खरीफ की फसल के दौरान रिकार्ड लगबग 900 लाग मेटिक टन धान की खरीद की गई जिसे 1 करोड 30 लाग किसान लावानवित हुए सरकार के प्रियासों से देश का करसी निर्याद भी रिकार्ड इस तर पर बढ़ा है वर्स 2021 में करसी निर्याद में 25 प्रित्सत से अधिक की बर्दी दर्ज की गई यह निर्याद लगबग 3 लाग करोड रुपए पहुँच गया हार्टी कल्चर और सहद उतपादन भी किसानों के लिए आमदनी के नए श्रोतों और बाजार तक उनकी बढ़ती पहुँचके महत 25,000 मेट्रिक तन तक पहुँच गया है जो की 2014-15 की तुलना में करीब 55 प्रितिसत ज्यादा है 2014-15 की तुलना में सहद की निर्याद मात्रा में भी 102 प्रितिसत से ज्यादा की बर्दी दर्ज की गई है किसानों को उनकी फसल के अधिक दाम मिलें इसके लिए उनके उत्पादों का सही बाजार तक पहुँचना ज़रूरी होता है इस दिसा में सरकार ने किसान रेल सेवा सुरू करते हुए किसानों के लिए खुशाली के नए रास्ते खोलने का काम किया है कोरोना काल में भारती रेले ने सबजियों फलों तथा दूद जैसी जल्दी खराब होने वाली खाद सामगरी के परिवहन के लिए 150 से अधिक मारगों पर 1900 से ज़्यादा किसान रेल चलाई और करीब 6 लाक मेट्रिक टन करसी उत्पादों की धुलाई की यही इस बात का उदाहरन है कि अगर सोच नई हो तो पुराने संसादनों से भी नए रास्ते बनाए जा सकते हैं माननी सदसगण करसी छेतर में देश की सतत सफलता और बढ़ते सामर्थ का सबसे बड़ा स्रे मैं देश के छोटे किसानों को देना चाहता हूँ देश के असी प्रतिसत किसान छोटे किसान ही हैं जिनके हितों को मेरी सरकार ने हमेशा केंदर में रखा है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी के माध्यम से 11 करोड से अधिक किसान परिवारों को 1,80,000 करोड रुपए दिये गए इस निवेश से करसी छेतर में आज बड़े बदलाव दिखाई दे रहे हैं फसल भीमा योजना में नए बदलाओं का लाब भी देश के छोटे किसानों को हुआ है इन बदलाओं के बाद से अब तक 8 करोड से अधिक किसानों को मौावजा के तौर पर 1,00,000 करोड रुपए से ज़्यादा की रासी दी जा चकी है खेतों के नजदीक जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर को विक्सित करने के लिए भी मेरी सरकार अपूत्पूर विस्तर पर निवेश कर रही है एक लाग करोड रुपए के करसी इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के अंतरगत हजारों परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है मेरी सरकार ने खाद देल में आत्मे निर्भरता को दिहान में रखते हुए 11,000 करोड रुपए की लागत से नेशनल मिशन अन एडिवल आइल्स आइल पाम की सुरुवाद भी की है सरकार आरगैनिक खेती, प्राकरतिक खेती और क्राप डाइवर्सिफिकेशन जैसे विसेश प्रियास भी कर रही है यह आप सभी की जानकारी में है कि संयुक्त रास्ट ने वर्स 2023 को इंटरनेशनल इयर आफ मिलेट्स के रूप में गोसित किया है मेरी सरकार इंटरनेशनल इयर आफ मिलेट्स को देश के किसानों, सेल्फ हेल्प ग्रूप्स, एफ पी ओज, फूड इंडस्ट्री और जन सामान के साथ मिलकर ब्यापक इस्तर पर मनाएगी मेरी सरकार वर्सा जल संदक्षन के लिए भी गंभीरता से काम कर रही है देश में रेन वाटर हर्वस्टिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण और पारम पर एक जल स्रोतों के जिवरोधार के लिए विशेश अवियान चलाए जा रहे है परदानमंत्री क्रसी सिचाई योजना के तहित बिविन पर योजनाओं और अटल भू जल योजना की मदद से देश में 64 लाख हेक्टेर सिचाई छमता विक्सित की गई है नदियों को आपस में जोडने की योजनाओं पर भी सरकार ने काम आगे बढ़ाया है हाल ही में 45,000 करोर रुपे की लागत से पूरी होने वाली केन वेत्वा लिंक परियोजना को भी सुकृति दी गई है यह परियोजना बुंदेल खंड में पानी की चुनोतियों को समाप्त करने में साहयक होगी